नमस्कार, IndiaVoice देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ Shivam Dubey. IndiaVoice के खास प्रोग्राम खबर दिनभर में आप सबका स्वागत है। रुक करेंगे पहली खबर की ओर। पहली खबर उत्तर प्रदेश से है, जहां उत्तर प्रदेश में बाईस जनवरी को सभी शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के आयोजन के मौके पर यह फैसला लिया गया है। सी एम योगी आदित्यनाथ ने आदेश दिया कि सभी शिक्षण संस्थान इस दिन सार्वजनिक अवकाश घोषित करें। उत्तर प्रदेश में बाईस जनवरी को ड्राई डे भी रहेगा, यानी प्रदेश के किसी भी जिले में शराब की बिक्री नहीं होगी। इस संबंध में पहले ही आदेश जारी कर दिया गया था, लेकिन एक बार फिर से इसे दोहराया गया है। आपको बता दें कि यू पी के अलावा छत्तीसगढ़ सरकार ने भी जनवरी को ड्राई डे घोषित किया है। जी हां, आपको बता दें कि सी एम योगी का आदेश आया है कि तैयारियों को, सी एम योगी ने जितनी भी तैयारियां थी राम मंदिर को लेकर सबकी समीक्षा की है और बाईस जनवरी को शराब की बिक्री नहीं होगी, ये ऐसा आदेश है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का। और बाईस जनवरी को स्कूल कॉलेज यू पी के बंद रहेंगे और सुरक्षा को लेकर के भी निर्देश जारी किए गए हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से। यह समीक्षा करने के बाद ये आदेश दिए गए हैं। शराब बिक्री नहीं होगी, स्कूल कॉलेज ये सब बाईस जनवरी के दिन बंद रहेंगे। सुरक्षा को लेकर के ये निर्देश दिए गए हैं, आप सब देख सकते हैं, जिसमें मुख्यमंत्री का कहना है कि बाईस जनवरी को ड्राई डे रहेगा, यानी शराब बिक्री नहीं होगी और स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। तो वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपने सभी मंत्रियों के साथ प्राण प्रतिष्ठा के लिए कुछ जरूरी निर्देश दिए हैं। वो भी हम जरूरी निर्देश आपको बताना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री ने अपने मंत्रियों के लिए क्या कुछ निर्देश दिए हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि आस्था दिखाएं, एग्रेशन नहीं इस वक्त। और इसके बाद उन्होंने कहा कि राम मंदिर पर बयानबाजी करने से बचें, कोई भी बयानबाजी करने से अपने मंत्रियों को ये निर्देश दिए हैं प्रधानमंत्री कि उससे बचें, मीडिया से बेवजह बयानबाजी न करें। प्रधानमंत्री का निर्देश है कि मीडिया से बयानबाजी से बचें। उन्होंने कहा कि पुराने मंत्रियों ने भी बेहतर काम किया है और जितने भी मंत्री थे सब बेहतर काम किए हैं और पुराने मंत्रियों के अनुभवों से कुछ सीखें, उसका फायदा लें, न कि किसी भी तरीके की बयानबाजी और किसी तरीके की आ, तो वहीं नौकरी के बदले जमीन घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय ने मंगलवार को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में चार्जशीट दाखिल कर दी है। चार्जशीट में बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, मीसा भारती, हिमा यादव, हृदयानंद चौधरी समेत अमित कत्याल का नाम शामिल है। ई डी ने चार्जशीट में दो फर्मों का भी आ, इसको दो फर्मों को भी आरोपी बनाया है। राउज एवेन्यू कोर्ट सोलह जनवरी को चार्जशीट पर संज्ञान लेने पर सुनवाई करेगा। ई डी इस मामले की पहली चार्जशीट है, जबकि सी बी आई तीन चार्जशीट पहले ही फाइल कर चुकी है। ई डी ने कोर्ट में बताया कि राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा यादव और हृदयानंद चौधरी को गिरफ्तार नहीं किया गया है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। अगली खबर झारखंड से है, जहां झारखंड में लोकसभा चुनाव के नजदीक आते आते सीट शेयरिंग को लेकर दोनों ही गठबंधन चर्चाएं हैं, मगर जहां एन डी ए गठबंधन फार्मूला सेट होने की बात कर रहे हैं, तो वहीं इंडिया गठबंधन में सीटों के फॉर्मूले को लेकर अभी पुख्ता जानकारी नहीं है। वैसे तो ऑल is well कहा जा रहा है, मगर जे एम एम की चौदह में से आठ सीटों के दावे पर कांग्रेस तैयार है या नहीं।
चौबीस का चुनाव द्वार पर आ खड़ा हुआ है, लेकिन अभी तक विपक्ष की तरफ से कोई तैयारी नहीं हो पाई है। झारखंड में विपक्ष इंडिया गठबंधन का फॉर्मूला क्या होगा, इस पर भी अभी बात नहीं बन पाई है। विपक्षी गठबंधन का दल कांग्रेस आश्वस्त है कि बात बन गई है। बैठक में सीट शेयरिंग को लेकर फैसला हो गया है। वक्त आने पर सब कुछ साफ हो जाएगा, सब कुछ सामने आ जाएगा। सीट शेयरिंग को लेकर इंडिया गठबंधन में कोई भी विवाद नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ जे एम एम झारखंड में ज्यादा सीटों की डिमांड कर रही है। दावे ये तक हैं कि चौदह में से आठ सीटों पर जे एम एम का चेहरा ही चुनावी रण में ताल ठोकेगा।
देखिए, <clears throat> सीट शेयरिंग की जहां तक सवाल है तो तमाम चीज़ें पूरी तरह इंडिया गठबंधन की बैठक में <clears throat> सब कुछ लगभग बातें हो गई है। हमें लगता है कि वक्त आने दीजिए, वक्त जब आएगा तो तमाम चीज़ें खुल करके पब्लिक डोमेन में भी आ जाएगी आप लोगों के माध्यम से। तो कहीं भी किसी प्रकार का सीट शेयरिंग को लेकर के इंडिया गठबंधन में कहीं कोई जीत नहीं है, क्योंकि हम संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए एक हुए हैं।
और जनता हमारे लिए केंद्र बिंदु है, तो हम जनता को केंद्र बिंदु में रख करके तमाम चीज़ें कर रहे हैं।
हम लोगों ने भी अपने आला कमान से कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर कार्यकर्ता की भावनाओं के अनुरूप निर्णय लें। कार्यकर्ताओं की इच्छा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा ज़्यादा सीटों पर लड़े, जनाधार हमारा ज़्यादा है, कार्यकर्ता ज़्यादा हैं, बड़ी पार्टी है झारखंड में, तो हम लोगों ने भी अपनी भावनाओं से अवगत कराया है। लेकिन निर्णय तो आला कमान को लेना है। आला कमान का जो भी निर्णय होगा हम सभी को वो मान्य है।
तो वहीं इसको लेकर इंडिया में भी सीट शेयरिंग की तैयारी है। एन डी ए गठबंधन का कहना है कि उनके बीच सीट शेयरिंग को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। बी जे पी और आजसू में सब ओके है क्योंकि वो विकास के मुद्दे पर एकजुट हैं। लेकिन दिक्कत इंडिया गठबंधन में है, जहां लूट खसोट के हिसाब से सीट का बंटवारा होगा।
देखिए, हमारा मानना है कि सही समय पर आजसू का केंद्रीय नेतृत्व, हमारा प्रदेश नेतृत्व और भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व मिलकर बिल्कुल फैसला ले लेगा। और इस पिछली बार भी आप चुनाव को देखें, लोकसभा चुनाव में तो हमने तो बड़ा हृदय दिखाकर गिरिडीह सीट दी थी। हमारे बीच में सीट शेयरिंग को लेकर कभी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम विकास के मुद्दे पर एक आए हैं और आजसू हमारा सबसे पुराना विश्वस्त साथी रहा है। राज बनने के बाद सिर्फ एक चुनाव हम साथ मिलकर नहीं लड़े, तो आजसू के साथ कोई सीट शेयरिंग का प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तो इंडी गठबंधन में है, जहां लूट के माल का हिसाब से सीट का बंटवारा होगा।
इन तमाम चीज़ों पर मूल्यांकन केंद्रीय स्तर से होता है और सबका एक ही आधार रहता है कि जीत सुनिश्चित हो। सीट से ज़्यादा जीत, जीत जिस उस पर कैंडिडेट होता है, उस पर सीट का आधार होता है।
जी।
इन तमाम चीज़ों को लेकर के केंद्रीय नेतृत्व निर्णय लेगा। ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि झारखंड में एन डी ए गठबंधन चौदह के चौदह सीट जीते।
दादा, पिछले बार का सीट शेयरिंग का फॉर्मूला बता देते हैं। पिछले बार आप लोग कितने सीटों पर लड़े थे?
हम तो कह रहे हैं ना कि पिछले बार हमने एक में लड़ा, एक में जीता है और पहली बार आजसू पार्टी केंद्रीय राष्ट्रीय स्तर पर दस्तक लिया है।
जी।
पार्टियां सीट शेयरिंग पर दावा तो कर रही है कि सब कुछ ठीक है, हालांकि इंडिया गठबंधन में दरार की खबरों के बीच सीट शेयरिंग का फॉर्मूला खोजना आसान नहीं है। ऐसे में अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पर बात बनती है या चुनाव से पहले ही सबकी राहें जुदा हो जाती है। Bureau report, India voice.
तो वहीं प्रयागराज में सपा मुखिया AkhileshYadav को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का न्योता मिलने पर यू पी के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने निशाना साधा है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि AkhileshYadav के लिए हम प्रार्थना करता हैं करते हैं कि ईश्वर उन्हें सद्बुद्धि दे।
को अगर दृष्टि दोष है तो वो अपनी दृष्टि का, आंख का इलाज कराए। मानसिक कोई दोष हो गया है तो उसका इलाज कराए। मैं भगवान से इतनी ही प्रार्थना कर सकता हूं कि भगवान उनको सद्बुद्धि दें, उनका स्वास्थ्य ठीक रखें। भगवान राम सबके थे, सबके हैं, सबके रहेंगे। रामलला का मंदिर सबका था, सबका है, सबका रहेगा। बनवाने का गौरव माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सरकार बनने के बाद हो रहा है, इस पर हमें गर्व है। और उनको शर्म हो रही होगी तो उनकी वो बीमारी है, मेरी बीमारी नहीं है।
अच्छा, मायावती जी ने जो ट्वीट किया है, मायावती जी ने जो ट्वीट करके कहा है कि जो फ्लाईओवर उनके घर के बगल से बनाया गया है वो सपा सरकार में बना है, उससे उनकी जान को भी खतरा है और वहाँ।
देखिए, समाजवादी पार्टी गुंडों, अपराधियों, माफियाओं की पार्टी है और उसका इतिहास जो था वर्तमान भी है, उसका भविष्य भी वही है। लेकिन जिसका इतिहास गुंडागर्दी, भ्रष्टाचार, अपराध का है, जिसका वर्तमान उसी रूप में है, को अगर दृष्टि दो।
तो वहीं दिल्ली के साउथ वेस्ट जिले के विजवासन विधानसभा के वार्ड एक सौ तीस द्वारका सी में नगर निगम ने देश का पहला पशुओं का शमशान घाट खोला है। मेयर शैली ओबेरॉय ने इसकी शुरुआत कर दी है। मेयर शैली ओबेरॉय ने कहा कि ये पालतू पशुओं का शमशान घाट और इको फ्रेंडली है। सबसे अच्छी बात है हिंदू संस्कारों माध्यम से इस, इसका इसमें अंतिम संस्कार किया जाएगा, जिसके लिए पंडित भी बाकायदा अपॉइंटमेंट किया गया है उनका।
का सी में और यहाँ पर हमने आज क्री ई क्रेमेटोरियम की शुरुआत करी है, जिसको हम ग्रीन क्रेमेटोरियम कह सकते हैं। ये एक तरह से साइंटिफिक टेक्नोलॉजी से शुरुआत की है हमने, इको फ्रेंडली है। और स्पेशली जब हम किसी पेट को पालते हैं, पालतू जानवर को पालते हैं, तो एक बहुत ज़्यादा अटैचमेंट सा हो जाता है। जब इतने साल ज़िंदगी के हम उस जानवर के साथ रहते हैं, पेट के साथ रहते हैं, तो क्यों ना उसकी जो अंतिम यात्रा है वो भी सम्मानपूर्वक हो। तो उसको ध्यान में रखते हुए, पेट लेवर्स को ध्यान में रखते हुए आज ई क्रेमेटोरियम की हमने यहाँ से शुरुआत ऑफिशियल तरीके से कर दी है। और सबसे अच्छी बात है, जो भी संस्कार दाह संस्कार होगा वो हिंदू संस्कार माध्यम से होगा। यहाँ पर पंडित भी अपॉइंट किए गए हैं मत, और मंत्र उच्चारण होंगे। और आने वाले समय में यहाँ पर जितनी भी सुविधा हमने अभी दी है, अगर ज़्यादा से ज़्यादा फुटफॉल होगा तो हम इस सर्विसेज को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। एट प्रेजेंट यहाँ पे इको फ्रेंडली दो भट्टियाँ लगाई गई हैं और चालीस किलो तक का जो जानवर है, जो पेट है, चाहे वो डॉग हो, बिल्ली हो या बंदर हो, मंकी हो, उसकी सुविधा दी जा रही है।
तो वहीं राम मंदिर के निमंत्रण को लेकर बयानबाजी का दौर जारी है। AkhileshYadav से जब निमंत्रण के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जिन्होंने निमंत्रण दिया उन्हें हम जानते ही नहीं।
ये बयान पढ़ा था कि बुलाएंगे तो जाएंगे, तो बुलाया है। और अब मैंने ये बयान पढ़ा कि राम जी बुलाएंगे तो जाएंगे, तो अब मैं इस बात की उत्सुकता से इंतजार कर रहा हूं कि समाजवादी पार्टी को और उसके अध्यक्ष को राम जी बुलाते हैं या नहीं बुलाते हैं। नहीं बुलाएंगे तो फिर वहां की जनता को भी स्पष्ट हो जाएगा कि राम जी नहीं चाहते।
मैं इनको नहीं जानता हूं, न मेरा इनका कोई परिचय है। मैं नहीं जानता हूं, न मेरा कोई परिचय है, न मेरी उनसे कभी कोई मुलाकात हुई होगी। जो परिचय वाले हैं, हमारे हिंदू हमारे व्यवहार में यही माना जाता है, जो परिचय जिनका होता है वही एक दूसरे को व्यवहार देते हैं। मैंने अभी कोई हाल में किसी की फिल्म नहीं देखी। जब भगवान बुलाएंगे तो जाएंगे, और भगवान अब यहीं रहेंगे, वो कहीं नहीं जाएंगे।
बुलेटिन में रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। खबरों का सिलसिला जारी है, फौरन लौट रहे हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका स्वागत है मेरे साथ। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। आपको बता दें कि बाईस जनवरी को अयोध्या में होने वाली भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा से पहले केंद्र और राज्य सरकार ने कहा कि हर जेल में दीपावली जैसा माहौल बनाकर जेल को सुधार गृह की तरह पेश किया जाए। मिले आदेश के बाद गाजियाबाद जेल प्रशासन ने जेल में बंद बंदियों के द्वारा भगवान राम के राजतिलक और उनके आदेशों को प्रस्तुत किया। जेल में इस आयोजन का रिहर्सल शुरू हो गया है। जेल में बंद बंदियों ने इस कार्यक्रम की शुरुआत मां सरस्वती की वंदना और गणेश वंदना से शुरू की। जेल के अंदर सजावट देख ऐसा लग रहा था मानो दीपावली पर किसी आलीशान कोठी को रोशनी से जगमगा दिया गया। तो वहीं आम आदमी पार्टी के कुरुक्षेत्र से मौजूद जिला अध्यक्ष जगबीर जोगाना खेड़ा ने आम आदमी पार्टी को अलविदा बोल दिया है। जगबीर जोगन खेड़ा लगभग पिछले सात महीनों से आम आदमी पार्टी के जिला अध्यक्ष थे। जगबीर जो जोगना खेड़ा ने कहा कि पार्टी में तन मन धन से काम करने के बावजूद भी उनको मान सम्मान नहीं मिला।
लगभग पिछले सात महीने से आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष कुरुक्षेत्र के रूप में कार्य कर रहा था। मेरे से जितना बन पाया मैंने पार्टी के लिए उतना काम किया, उतना समय दिया, अपनी औकात से बढ़कर मैंने पार्टी के लिए काम किया। परंतु जिस तरह की घुटन पार्टी के अंदर महसूस हुई और ये काफ़ी लंबे समय से चल रहा था, उसके चलते आज मैं पार्टी का जिलाध्यक्ष का पद छोड़ने के साथ साथ पार्टी को भी छोड़ रहा हूँ। आम आदमी पार्टी में जितने समय रहे ठीक रहा और आशा करते हैं कि आम आदमी पार्टी की हरियाणा के अंदर मेरे ख्याल से नब्बे में से सौ सीट लेकर सरकार बनाएंगे। जिस तरह का अहंकारी लीडर इस पार्टी के अंदर हैं।
तो वहीं लुधियाना के बाल भारती पब्लिक स्कूल में पुलिस और शिक्षा विभाग ने छापेमारी की, जहां सरकार के छुट्टी के आदेश के बाद भी बच्चों को स्कूल बुलाया गया, जहां अभिभावकों ने विधायक कुलवंत सिद्धू से शिकायत की। हंगामे के बाद प्रिंसिपल ने कहा कि स्कूल में कार्यक्रम को लेकर बच्चों को बुलाया गया था। तो वहीं यूपी के जनपद शाहजहांपुर में नगर पंचायत बड्डा में भारतीय किसान यूनियन के जिलाध्यक्ष मंजीत सिंह ने किसानों को साथ लेकर खंड विकास अधिकारी द्वारा यूपी के मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजा। ग्राम पंचायत नारायणपुर में गंगा गांव और अन्य गांवों में आवारा पशुओं से किसानों की गेहूं की फसल और अन्य फसलें बर्बाद हो रही हैं, जिससे किसान बर्बादी के कगार पर पहुंच रहे हैं।
श्यामाचरण राठौर, नारायणपुर गंगा, जो कि आवारा पशु हमारे गांव में भरमार है। बी डी ओ साहब द्वारा फर्जी रिपोर्ट लगाई गई कई बार कि उस गांव में आवारा पशु नहीं है। बी डी ओ साहब पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। अधिकारियों से बात बी डी ओ साहब की, वो तो बार बार यही कह देते हैं वहाँ आवारा पशु है ही नहीं। सेक्रेटरी उनके फर्जी रिपोर्ट लगा रहे बगैर जांच किए। सचिव कोई शुक्ला है, अभी हम लोगों ने देखा भी नहीं है, लेकिन वो रिपोर्ट लगा देते हैं। गांव में जाते नहीं है, चौराहे पे बैठ के रिपोर्ट लगाते हैं।
रुक करेंगे अगली खबर की ओर। अगली खबर पटियाला से है, जहां पटियाला का नया बस स्टैंड एक बार फिर सुर्खियों में आ गया है। जहां पटियाला के नए बस स्टैंड में एक व्यक्ति के साथ बारह से पंद्रह लोगों ने मारपीट की और फिर उसे घायल अवस्था में वहीं छोड़कर चले गए। वहीं जाते समय हवाई फायर भी की। मारपीट की खबरें मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल व्यक्ति को पटियाला के निजी अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं पुलिस अभी सी सी टी वी कैमरे खंगाल रही है। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल करते हुए आपराधिक मामलों में आरोपियों को लाभ पहुंचाने के लिए फर्जी जमानत बांड देने वाले एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस आयुक्त स्वप्न शर्मा ने बताया कि कमिश्नरेट पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि राज्य में एक हाई प्रोफाइल गिरोह सक्रिय है, जो आपराधिक मामलों में झूठी जमानत देकर आरोपियों को फायदा पहुंचाने का काम कर रहा है। स्वपन शर्मा ने बताया कि यह गिरोह न्यायालयों में फर्जी सिक्योरिटी के रूप में I D card, Aadhaar card, stamp जैसे झूठे और फर्जी दस्तावेज जमा करता था। तो वहीं देवरिया जिले में एक फर्जीवाड़ा सामने आया है, जहां पर पचासी शिक्षकों को बर्खास्त कर दिया गया है। इस मामले में सभी शिक्षकों के खिलाफ पुलिस ने एफ I R भी दर्ज कर ली है। सरकार से लिए गए वेतन के रूप में एक सौ पच्चीस करोड़ की वसूली भी की जाएगी और एस टी एफ और बी एस ए के जांच में यह खुलासा हुआ है। सरकारी राजस्व को नुकसान पहुंचाने के आरोप में बर्खास्त किए गए सभी शिक्षकों से सरकार वसूली भी करेगी। इसके लिए विभाग ने बाकायदा आर सी भी जारी कर दी है। सरकार के इस एक्शन से जनपद के शिक्षकों में हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि इस मामले में कुछ शिक्षक अदालत जाने की बात कर रहे हैं। तो वहीं उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में एक निजी हॉस्पिटल में प्रसव के बाद एक नवजात शिशु की मौत हो गई। इसके बाद परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर डॉक्टर न होने और अप्रशिक्षित लोगों द्वारा नवजात बच्चे का उपचार करने का आरोप लगाते हुए हंगामा कर दिया। साथ ही अस्पताल में हंगामे की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने हंगामा शांत कराकर परिजनों को सी एम ओ के पास पूरे मामले की शिकायत के लिए भेजा। उपचार में लापरवाही की शिकायत मिलने के बाद पूरे प्रकरण की जांच के लिए सी एम ओ ने नोडल अधिकारी जांच के लिए भेजा है। सी एम ओ के मुताबिक परिवार वालों के आरोप की गहराई से जांच की जाएगी और जांच रिपोर्ट आने के बाद उपचार में लापरवाही और बिना डॉक्टर के उपचार होने की बात मिलने पर मामले में मुकदमा दर्ज करके हॉस्पिटल पर भी कार्रवाई की जाएगी। तो वहीं प्रधानमंत्री मोदी के गांव वडनगर से सत्ताईस नवंबर को अयोध्या के लिए श्रीराम ज्योति पदयात्रा निकाली गई। वडनगर से लखनऊ पहुंची श्रीराम ज्योति पदयात्रा का बी जे पी नेताओं ने जोरदार स्वागत किया। तो वहीं श्रीराम ज्योति पदयात्रा अयोध्या के रास्ते में पड़ने वाले कई गांवों से होकर तीन दिन बाद अयोध्या पहुंचेगी। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। अगली खबर यमुनानगर से है, जहां विकसित भारत संकल्प यात्रा जगाधरी विधानसभा के प्रतापनगर पहुंची। आपको बता दें कि कैबिनेट मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की और उनका विकसित भारत संकल्प यात्रा में जोरदार स्वागत हुआ। वहीं कड़ाके की ठंड के बीच भारी संख्या में लोग पहुंचे और विकसित भारत संकल्प यात्रा में लोगों का उत्साह दिख रहा है।
तो वहीं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य मंगलवार को अटसराय गांव के चौपाल में शिरकत करने पहुंचे। डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य दोपहर बारह बजे हवाई मार्ग से सायरा स्थित मां शीतला गेस्ट हाउस पहुंचे। उन्होंने सबसे पहले महापुरुषों की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित की। इसके बाद जन सुनवाई में जनता की समस्या से सीधे रूबरू हुए। तभी डिप्टी सी एम ने कौशाम्बी में बड़ा बयान देते हुए कहा कि रामलला पांच सौ साल बाद घर में अपने पहुंचेंगे। साल दो हज़ार चौबीस में तीसरी बार विपक्ष एक हो रहा है, लेकिन बी जे पी को रोक नहीं पाए। अगली खबर सिद्धार्थनगर से है, जहां दबंगों ने आउटसोर्सिंग कर्मचारियों के साथ मारपीट की है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि दबंगों ने इमरजेंसी वार्ड में जमकर बवाल किया, साथ ही इमरजेंसी वार्ड का कांच भी तोड़ दिया। वहीं वायरल वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि मारपीट की घटना है। प्राचार्य ने दोषी डॉक्टरों को निलंबित किया है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस मामले की कार्रवाई में जुट गई। खबर दिन भर में फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए IndiaVoice. नमस्कार।